जय श्री राम, आप सभी का फिर एक बार स्वागत है filmy Dose में। और आज मैं आप सभी से बात करने वाला हूँ Jailer फिल्म की Hindi dubbing artist के बारे में। और इसमें मैं तमन्ना, Mohanlal और साथ ही में शिवन्ना के वॉइस आर्टिस्ट के बारे में भी बताऊंगा। तो हाँ, ये समझ लीजिए कि जो ट्रेलर में वॉइसेस हम सभी को सुनने के लिए मिली उनके बारे में तो मैं आप सभी को बताने ही वाला हूँ, लेकिन उसके साथ में उनके बारे में भी बताऊंगा जिनकी वॉइस ओवर सुनने के लिए नहीं मिली। तो हमारी वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि इसमें आप सभी को सारे वॉइस आर्टिस्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि इस फिल्म की जो Hindi dubbing है वो मुंबई में नहीं कराई गई है। इस फिल्म की Hindi dubbing को कराया गया है चेन्नई में और स्टूडियो का नाम मैं नहीं बता सकता। और इस फिल्म की डबिंग को जुलाई बीस तक कंप्लीट करा लिया गया था। तो चलिए बात करते हैं इस फिल्म के ट्रेलर के बारे में। तो यार जो ट्रेलर था उसमें जितने भी वॉइस ओवर सुनाए गए तो उनके बारे में सबसे पहले बात कर लेते हैं। बात करें रजनीकांत सर की तो आप सभी जानते हैं कि इनके लिए सिर्फ एक ही वॉइस ओवर परफेक्ट बैठता है और उसे ही ज़्यादातर यूज़ किया जाता है पेटा फिल्म को छोड़कर। बाकी सभी फिल्मों में आप सभी को मयूर व्यास की ही आवाज़ सुनने के लिए मिलेगी। और इन्होंने जो काम किया है भाई, जब मैंने तमिल ट्रेलर देखा उसके बाद मैंने हिंदी ट्रेलर देखा, तो अगर आप लिपसिन वगैरह सब कुछ मैच वगैरह देखोगे, हंसने का स्टाइल सब कुछ, ऐसा लगेगा कि भाई ये रजनीकांत ने ही आवाज़ दी है, बिल्कुल डिट्टो सेम टू सेम।
<laughs> अब ये मुमकिन नहीं, ये तो अब खत्म होने के बाद ही रुकेगा।
सही में भाई मुझे तो यही लगा कि इनसे ज़्यादा perfect voice artist Rajinikanth sir के लिए कोई भी नहीं हो सकता। तो मयूर व्यास जी ने जो काम किया है, चाहे वो डायलॉग बोले हों, जिस भी तरीके से उन्होंने हंसा हो, एकदम परफेक्ट। मैं कहूँगा कि भाई इनसे बढ़िया आर्टिस्ट कोई भी नहीं है रजनीकांत सर के लिए। अब बात करते हैं Sunil की वॉइस ओवर के बारे में। जैसे ही ट्रेलर स्टार्ट होता है, ट्रेलर की स्टार्टिंग में ही Sunil की वॉइस ओवर सुनाई जाती है और एक ही डायलॉग था कि डोनेशन वगैरह चाहिए क्या। अगर आप सभी उसे आराम से बैठकर सुनोगे तो साफ पता चल जाएगा कि भाई ये जो वॉइस ओवर है ये हमारे जग्गू बंदर की यानी कि Rajesh Kava सर ने अपनी हिंदी वॉइस ओवर दी है Sunil को।
डोनेशन वगैरह चाहिए?
बात करें वीटीवी गणेश जी के बारे में तो इनकी हिंदी वॉइस ओवर दी है मनीष भवन जी ने और आप सभी ने इनको बीस फिल्म में भी देखा ही होगा।
दूध पिलाते ही ये शेर बन जाएंगे।
तो चलिए बढ़ते हैं अगले वॉइस ओवर की तरफ और आप सभी ने उनको तो बिल्कुल ही पहचान लिया होगा। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Sanket Mhatre की। Sanket Mhatre इस फिल्म में अपनी वॉइस ओवर दे रहे हैं Vinayakan को और जो इनके डायलॉग्स थे वो काफ़ी दमदार लग रहे थे और जो विलन वाला टच था वो भी हम सभी को साफ ही नजर आ रहा है। तो Sanket Mhatre सर ने भी अपना काम परफेक्ट किया है।
फर्स्ट टाइम अपने को किसी ने ब्लैकमेल किया है।
अब बात कर लेते हैं शिवगामी देवी की। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Ramya Krishnan जी की। तो इनकी वॉइस ओवर कौन ही दे सकता है, आप सभी समझ ही गए होंगे। आपने ट्रेलर में भी आवाज़ सुन ली होगी। तो सबीना मौसम मलिक जी ने ही इनकी हिंदी वॉइस ओवर दी है और ये भी लाजवाब लग रही है एकदम, आप लोग कमी निकाल ही नहीं सकते।
ये सब
यहीं रोक दो ना।
तो चलिए अब चलते हैं Jackie Shroff की वॉइस ओवर की तरफ। और सबका यही होगा कि भाई Jackie Shroff को कौन ही वॉइस ओवर दे सकता है, तो मोस्टली लगभग सभी को पता चल गया होगा। जितने भी लोग हिंदी डबिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन निकालते हैं उनको सबको ये क्लियरली पता चल गया होगा कि समय राज ने अपनी वॉइस ओवर दी है Jackie Shroff को। पर मैं एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ कि समय राज ने सिर्फ और सिर्फ स्क्रैच डब किया है। स्क्रैच का मतलब मैं आप सभी को कई बार बता चुका हूँ। स्क्रैच होता है कि जैसे कोई वॉइस आर्टिस्ट है वो किसी लीड एक्टर को अपनी वॉइस ओवर दे और वही सेम लीड एक्टर जिसकी डबिंग उन्होंने की है वो अपनी वॉइस ओवर देना चाहे तो वो वॉइस आर्टिस्ट के डायलॉग सुनकर ही अपनी डबिंग को कर सकता है। उन्हें तमिल टू हिंदी सुनने की कोई ज़रूरत नहीं है, उनको सिर्फ हिंदी डायलॉग ही सुनने की ज़रूरत है और वो वही डायलॉग रिपीट करते हैं और वही रिकॉर्ड हो जाता है। तो Jackie Shroff अपनी आवाज़ खुद दे रहे हैं। बिल ऐसा नहीं है कि समय राज ठक्कर की आवाज़ हमने ट्रेलर में सुन ली तो फिल्म में भी उनकी आवाज़ सुनने के लिए मिलेगी। जी नहीं, Jackie Shroff ने अपने लिए खुद ही डब किया है। ये इन्फॉर्मेशन सिर्फ और सिर्फ मैं ही आप सभी को दे रहा हूँ।
तो सिर्फ पुलिस वाले के बाप को देख रहा है। जो तूने नहीं देखा वो मैं देख चुका हूँ।
काफ़ी लोगों ने मुझसे ये पूछा है कि Mohanlal और शिवन्ना को अपनी हिंदी वॉइस ओवर किसने दी होगी, तो मैं ये भी आप सभी को इसी वीडियो में बता रहा हूँ। तो Mohanlal जी को वॉइस ओवर दी है अजय सेना मिंटू ने। इनकी वॉइस ओवर आप सभी ने स्मार्ट शंकर में सुनी होगी और भी काफ़ी सारी फिल्में जिन-, जिसमें ये काम कर चुके हैं। और अब बात करते हैं शिवन्ना यानी कि Shiva Rajkumar जी की वॉइस ओवर किसने दी है, तो ये मैं आप सभी को क्लियर कर दूं। और ये बहुत ही बढ़िया डिसीजन था। समय राज ठक्कर जी ने अपनी वॉइस ओवर दी है शिवन्ना को। जी हाँ, उनकी वॉइस ओवर नहीं सुनाई गई ट्रेलर में, पर उनकी वॉइस ओवर दे रहे हैं समय राज ठक्कर जी। इस ट्रेलर में हम सभी को योगी बाबू भी देखने के लिए मिले, उनकी वॉइस ओवर भी सुनाई गई। तो उनकी वॉइस ओवर दी है अनमय वर्मा ने, जिन्होंने क्रैक फिल्म में अपनी हिंदी वॉइस ओवर दी थी रवि तेजा को पहले वर्जन में, उसके बाद में उसे रीड अप करवाया गया था अमर बाबरिया सर की वॉइस ओवर में। तो अनमय वर्मा ने योगी के लिए वॉइस ओवर की है।
एक दिन ब्रेक नहीं मारूंगा, ठोक के पांच हजार का फाइन भर के चला जाऊंगा।
तो चलिए बात करते हैं तमन्ना की वॉइस आर्टिस्ट के बारे में। तो जो तमन्ना की वॉइस आर्टिस्ट है उनके बारे में मुझे नहीं पता है, क्योंकि मुंबई की नहीं थी, वो चेन्नई की ही है और उन्होंने वहीं डब किया है, तो उनका नाम पता लगाना थोड़ा सा मुश्किल है, तो इसी वजह से मुझे उनका नाम नहीं पता है। अगर नाम पता चलता है तो मैं आप सभी को ज़रूर बताऊंगा। तो इसी वीडियो में मैंने सारे वॉइस आर्टिस्ट कवर कर लिए हैं, चाहे वो Mohanlal हो, चाहे वो शिवन्ना हो, चाहे वो Jackie Shroff हो, सबकी वॉइस ओवर के बारे में मैंने आप सभी को इस वीडियो में बता दिया है। तो आप सभी मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा ये आज का वीडियो कैसा लगा, और अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर बताना वॉइस ओवर्स को लेकर। और ये फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है 10 अगस्त को हिंदी में भी। तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.